आज हम सूजी से बनाएँगे नाश्ता। एक बाउल के करीब में सूजी है और गैस पे हमने पानी को रख दिया गर्म होने के लिए। तो अब देखिए हम सूजी को भूनेंगे नहीं, डायरेक्टली हम ऐसे ही पानी में बॉयल करेंगे। तो देखिए हमने पानी में सूजी को घोल दिया और गैस का फ्लेम धीमा होना चाहिए और बराबर चलाते रहेंगे। तो अब ये रेडी हो चुका है। ठंडा होने के बाद हम इसे हल्का सा तेल लगा के रिफाइन ऑयल या घी इसको बराबर हम गूँथ लेंगे। तो देखिए ये रेडी हो चुका है और हम अब इसके छोटे छोटे पीसेस बनाएँगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं। तो हम इस तरीके से शेप दे रहे हैं। आप एक बार ज़रूर ऐसे बनाइए इस recipe को। तो देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा नाश्ता और झटपट बनने वाला नाश्ता। बच्चों को लंच में दीजिए। और ये देखिए बन के रेडी हो चुका है। अब हम जाली वाली थाली लेंगे। एक एक पीस करके सभी को हम डाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा गैपिंग होनी चाहिए। अब ये हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसको गैस पे रखते हैं। पानी को गर्म होने के लिए देखिए हमारा पानी गर्म हो चुका है। अब हम थाली को भगोने के ऊपर रख देते हैं और ऊपर से हम ढक देंगे, ऐसे नहीं छोड़ेंगे। तो 10 मिनट के लिए हम प्लेट से ढक देते हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये हमारा हेल्दी नाश्ता रेडी हो चुका है। तो अब हम गैस को करते हैं बंद। ठंडा होने के बाद हम निकालेंगे, गर्म होने पे नहीं निकालेंगे, टूट जाएगा, इसलिए ठंडा होने के बाद ही निकालेंगे। अब गैस पे हमने कढ़ाई को रख दिया, दो टेबल स्पून के करीब में हमने रिफाइन ऑयल डाला। अब जीरा से तड़का लगाएँगे और कटी हुई प्याज, एक मीडियम साइज़ टमाटर, हरी मिर्च और इसको ब्राउन होने तक प्याज टमाटर को भूनेंगे। अब हम बने हुए पीसेस को डाल देते हैं कढ़ाई में और गैस के फ्लेम धीमी होनी चाहिए, नहीं तो नीचे से पकड़ने लगेगा। और स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा मसाला, हल्दी पाउडर, अब हम बराबर मिक्स कर लेते हैं, मिला लेते हैं। तो हम बराबर चलाते रहेंगे। तो देखिए, ये हमारा हेल्दी नाश्ता रेडी हो चुका है। दोस्तों, मेरे द्वारा बताई गई ये सूजी की recipe आपको कैसी लगी? यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।